हलो दोस्तों स्वागत है आपका TechFingas YouTube सानल पे मेरा नाम है विशेक दोस्तों आज की उडियों में हम देखने जा रहे हैं कि अगर आपके पास है Poco F4 5G स्मार्टफोन तो उसके लिए आपको कौन सा बैक कावर सेलेट करना चाहिए तो यहां पर मैंने 5-6 बैकावर सेलेट किया है जो की काफी सारे इसमें यूनिक है पहले कभी देखा गया डिजाइन नहीं है जैसे कि यह वाला आपके स्क्रेइन पर है यह वाला तो काफी हमने देखा हुआ लेकिन कुछ ऐसे डिजाइन भी है इसमें जो की बिल्कुल यून सबसे पहला है आपको मिलें तो दोस्तों चले शुरू करते हैं अब सबसे पहला जो बैकावर आप देख रहे हो यह एक आर्मर बैकावर है आला कि अगर आपने पहले मेरे को वीडियो देखे होंगे तो आपको पता होगा कि मैंने दूसरे जो फॉन है उनके लिए भी इन को मैंने suggest किया हुआ है तो definitely अगर आपने इसको पहले भी देखा हुआ होगा ठीक है तो अब इस बैकावर में क्या है फिर उसे बताना ही पड़ेगा क्योंकि जिन लोगों नहीं देखा है उनको नहीं पता है इसलिए बताना पड़ेगा कि इस बैकावर की बात है कि एक hard case ह ठीक है soft case बिल्कुल भी नहीं है hard case है तो यहाँ पर hard case होने के वज़े से काफी strong back cover है और soft case का मतलब यह नहीं होता है कि soft case में strong नहीं है soft case क्या होता है कि अपने आपको थोड़ा सा compress करने कि उसकी capability होती है और जो नीचे गिरने पर जो vibrations generate होते है उसको cancel करने की capability उनमें होती है strong case क्या करता है कि जो भी damage होना होता है उस damage को अपने उपर ले लेता है ठीक है और जिस तरीका material होता है वो easily damage नहीं होता है और लेकिन जो भी vibration होता है उसे अपने उपर जेल जाते है ठीक है तो इसलिए अगर कहीं कुछ भी थोड़ा भी problem हुआ तो back cover को होगा ना कि आप है यह होता है कि हम अपने phone को कुछ इस तरीके से slant position में रखें इसके दरा मेंड़ा ले सकते है जैसे कि अगर आप movies देखना चाहते हो तो आप जो है इसको इस तरीके से देखके देख सकते हो आपको phone को हाथ में पकड़ने की जुरूत नहीं है बहुत क्योंकि बहुत है और definitely हर back cover में safe रहता है कुछ हद तक expect जो अपना printed back hours होते हैं उन में safety सबसे कम होती है तीक है उसके बाद अगर हम देखें तो soft case और hard case दोनों ही हमारे phone के लिए सही रहते हैं कुछ और features होते हैं जिनके मैं आगे बात करूँगा आगे दूसरे back hours में वो थोड़ा special feature होते थोड़ा सा extra protective features देते हैं वो हम आगे बात करेंगे फिलाल इसमें यह अपने उपर जो भी नुखसान होता है अपने उपर जैल जाता है अब तीसरी चीज है यह जो रिंग के बीच में black color का एरिया है यह एक magnetical portion है जो आपको कार में attach हो जाता है और फिर आप navigation वगेरा चेक कर सकते हो तो phone को हाथ में लेकर आपको navigation सेक करने की जरूत नहीं पड़ेगी तो इस back cover में यह और एक एक सा फीचर आप डिपेंड करता है कि आपको इसकी जरूत है या नहीं है ठीक है वो इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप डिसाइड कर पाओगा इसकी प्राइ के लिए जो price set की है काई ना कहीं इस price range पर यह back cover नहीं होना चीता 300 रुपीज या 350 रुपीज में होता अगर यह back cover तो यह definitely लेने जैसा एक choice होता है लेकिन guys एक बहुत ही premium look provide करवाता है यह आपके phone को आपके phone का पूरा जो back side है उसको hide कर लेता है तो यह कुछ लोगों को अची लगती है कुछ लोगों को एची नहीं लगती क्योंकि phone का back side बिलकुल भी नहीं देखने को मिलता है तो कुछ लोगों को काफी अच्छे लगते है कि ओगर phone का back side का जो color है को को कलर लेने जाते हैं और हमें वो color नहीं मिलता है तो हम उसमें हम satisfy कभी कभी रहना पड़ तो ये एक soft case है, ठीक है, यानि कि soft case क्या होता है, कि phone को जब नीचे गिरता है, तो अपने उपर कुछ हद तक vibrations को जेल जाता है, और phone तक उस vibration को पहुचने नहीं देता है, और phone को protected रखता है, और definitely ये एक printed back cover जैसा design नहीं है, इसका बहुत ही premium design है, बहुत अच्छा material material है, तो यहाँ जो है, नीचे गिरने से आपके phone को कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है, अब इसमें airbag protection तो नहीं है, अब उसके बारे में हम आगे बात करेंगे कि airbag protection क्या है, लेकिन इसका जो design है, सच में कमाल का है, ठीक है, अब anti fingerprint है, मतलब इस पर fingerprint के कोई निशा मतलब यह होता है, कि थोड़ा सा race रखने से क्या होता है, कि हम जब phone को table पर रखते हैं, तो table के उपर रेत के दाने रहते हैं, और रेत के दानों को यह से camera पर scratch से लगेंगे, अगर आप camera के side से नीचे रखोगे, और अगर आपने screen के side से नीचे रखागे, कुछ लोगों के photos और videos जो हम उसका पूरा मचा नहीं आता है, क्योंकि tempered glass पर scratch लगे होगा था, तो scratch से बचाता है, ठीक है, तो यह फाइदा भी हमें यह आपर देखने को मिलता है, अब हमें कहीं ना कहीं, अगर इसमें कोई problem है, तो सिर्फ और सिर्फ इसकी price है, इस price पर नहीं मिलना चाह अगर आपको यह वाला back cover पसंदा तो आप यहीं लोग है, मुझे पता है, ठीक है, तो उस हिसाब से ही लोग सोच के price भी रखते है, तो चलिए, अब देखते हैं, तीसरा back cover, यह वाला जो back cover है, personally मेरा favorite रहता है हमेशा, हमेशा मेरा favorite रहता है, अगर मेरे पास यहाँ पर क्या है airbag? इसके चारो corner में जो आपको thickness देखने को मिल रही है, यह actual में एक airbag है, अंदर hollow area है, अब hollow area करता क्या है, कि जब भी आपका phone नीचे गरता है, यह portion जो है, वा अंदर की तरफ डब जाता है, और airbag जिस तरीके से हमारे face को protect करता है, वैसे ही यह phone को protect करता है, ठीक बागी बात करें, इसका grip बहुत तकड़ा रहने बाला है, वो जो 1.0 mm का race lift है, वो यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा, आगे पीछे दोना, तो camera पर और front पर scratches नहीं लगेंगे, transparent backside है, मतलब अगर आप अपने phone का backside पको पसंद है, तो यह भी आप दिखा सकते हो back hours होते हैं, उनके अंदर ये चीज नहीं होती कि आप cover लगा के रख के charge कर लो, वो नहीं हो पाता है, क्योंकि उसके अंदर जो cuts होते हैं, वो एकदम perfect नहीं होते हैं, लेकिन इन back covers में premium back hours जो है, इन में बिल्कुल proper cuts दिए होते हैं, सारे जो भी inputs होते हैं, और वहाँ पर आपको proper जो slots है, वो देखने को मिल जाते हैं, तो ये इस back cover की खास बात है कि ये एक तो transparent है, और इसमें आपको airway protection देखने को बन जाता है, इसकी price 260 रुपीज है, और आब आँगे चलते हैं, next back cover guys, simple सा एक back cover है, 135 रुपीज का है, कोई बहुत ज़्यादा इसमें चीजे है नहीं, matte finish के साथ आता है, तगड़ा grip होता है इस back cover का, ठीक है, अब कोई रंग भी रंगे button भी नहीं है, इसमें तो ये premium भी दिखाई देता है, लेकिन किसी तरह का कोई pattern बगेरा नहीं है, ठीक है, अब पीछे का ये जो look है, कि camera की चारों तरफ थोड़ा से light green का color दे रख तो ये चार options भी आप देखने को मिलेगा, जो भी आपको पसंद आता है, आप select कर सकते हैं, और बाकी अगर हम देखें, तो grip अच्छा है, soft case है, matte finish का दाता है, तो fingerprint भी यहां पर show नहीं होगे, camera में आपको raise lips देखने को मिल जाता है, 1 mm का, तो वो भी आपको यहां पर tactile volume buttons, volume buttons जो है, आपको यहां पर tactile देखने को मिलेंगे, यह चोटे-चोटे dots आपको यहां पर देखने को मिल रहे है, ठीक है, यह यहां पर आप देखते है, plus और minus, ठीक है, यह जो है, cushion button है, तो आपको difference पता चले, यहां पर कोई slot नहीं दिया गया है, normally क्या होता है, जहां आपर volume rocker होता है, वहां पर कोई slot दिया हुआ था, लेकिन यहां पर slot नहीं दिया गया, यहां पर उन buttons को थोड़ा cushion बना दिया गया है, ताकि आपको पता चल जाए कि कहा, volume plus और minus कहा होता है, जो volume rocker है, वो कहा है, यह पता चलने के लिए आपको plus minus का यहां पर sign दिया गया और थोड़ा cushion button बना दिया है उसको, तो features हो काफी अच्छे हैं इस back cover के, लेकिन थोड़ा सा और design होता तो बजा जाता है, तो यह भी एक अच्छा option हो सकता है, अब आते हैं next में, फिर से एक premium look वाला, यहां पता आया है, यह जैसे यह premium look देता है, वैसे यह भी आपको premium look द वो भी 600 रुपेगा था, वो भी golden sand का था, यह भी golden sand का है, ठीके, तो अब आप इन में से select कर सकते हो कि आपको कौन सा टेक्स्ट ज़्यादा पसंदा है, यह बगा टेक्स्ट ज़्यादा पसंदा है, ठीके, दोनों ही कमाल के back covers है, लेकिन price range जिन दोनों के मुझे लगता है रिग्यर का बहुत बड़ा नाम है, 600 रुपीज में back cover बनाया है, और मुझे यह back cover बहुत अच्छा लगा है, ठीके, इसका complete leather texture है, पूरा, back side पूरा leather texture दिया हुआ है, camera की तरफ सब कुछ leather texture दिया हुआ हुआ है, race slip आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ताकि आपको camera औ बहुत अच्छी तरीके से protect भी कर लेता है, ठीक है, tactile की आपको यहाँ पर भी देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर slot नहीं है, एक्चुल में tactile की दे रखे, तो आपको पता चल दाएगा, और यह सब चीज़ बिलकुल भी यहाँ पर easily accessible रहने वाले हैं, और बाकी अगर ह यह तो होना ही हो गई होगा, और उसके उपर आपको अलग से जो है, वो टेक्स्टर लगाती जाता है, प्यू लेधर आप यहाँ पर देखने को मिलता है, जो color आप select करना चाहते हो, आप उसे select कर सकते हो, ठीक है guys, तो हमने यहाँ पर सारे back hours के बारे बात कर लिए, तो अब protection की अगर बात करें, तो सबसे अच्छा back cover यह है, ठीक है, अगर हम look की बात करें, तो यह वाला back cover और यह वाला back cover सबसे अच्छा रहने वाला है, ठीक है, और अगर हम बात करें features के मामले में, तो यह armor बाला, ठीक है, यह तो all rounder ही है, हाड case है, हाड case जिनको चाहिए ह होता है उनके लीए सउए और बाकि यह आप वार्ड के सी ओढंग हम पॉइंट फाइब आपको मिलता है और बाकी सब आपको भाने में बाला सा और बैटर है ठीके पॉइंट के जिन ठीक है जिनको hard case चाहिए होता जिनको armor back cover चाहिए हो तो उनके लिए भी ठीक है तो अब अगर मैं कौन सा लेता तो definitely guys मैं यह वाला लेता price की साब से भी ठीक है और airbag protection भी मिलता है और transparent back side भी हो और तो क्या चाहिए back cover ही तो ले रहे है अपन है ना इससे अपने phone की phone की features में कोई चीज increase होने वाली है नहीं तो यह वाला back cover बहुत ही अच्छा option रह सकता है इस phone के लिए जिसका नाम है Poco F4 5G smartphone ठीक है गाईज तो उम्हीद एक वीडियो को पसंद आया होगा पसंद वीडियो को लाइक जरूर कर दे क्योंकि इससे हमें आगे वीडियो मनाने की motivation मिलती है और इसके लाव अगर आपके कोई वीडिया आउट तो आप कमेल में भी पोश सकते है तो दोस्तों आज की वीड एक निगली आपका बहुत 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 निवाद